Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि ये जो acid है, acid उसके साथ मेटल के carbonate या फिर मेटल के हाइड्रोकार्बोनेट जो होते हैं वो कैसे रिएक्ट करेंगे, यहाँ पे ये जानने का है। सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे तो दो टेस्ट ट्यूब ले लेते हैं। दो टेस्ट ट्यूब में से एक को ए नेम दे देते हैं, दूसरे को बी नेम दे देते हैं। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे तो कि दोनों ही टेस्ट ट्यूब में, यानी कि ए टेस्ट ट्यूब के अंदर metal carbonate और बी टेस्ट ट्यूब के अंदर मेटल हाइड्रोकार्बोनेट के कुछ ग्रेन्यूल्स यहाँ पे समझो कि तीन तीन ग्राम के ग्रेन्यूल्स यहाँ पे ड्रॉप डाउन करते। तीन ग्राम के ग्रेन्यूल्स पर कौन से metal carbonate या फिर मेटल हाइड्रोकार्बोनेट लेंगे, तो यहाँ पे ए टेस्ट ट्यूब जो है उसके अंदर हम N A two C O three यानी कि सोडियम carbonate डालते, और यहाँ पे जो टेस्ट ट्यूब बी है उसके अंदर N A H C O three यानी कि सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट यहाँ पे पुट डाउन करते। अब ये दोनों ही टेस्ट ट्यूब के अंदर हम क्या करेंगे तो कि दोनों ही टेस्ट ट्यूब के अंदर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक acid का 5 एम एल यहाँ पे पुट डाउन करते। यानी कि जब हम carbonate, जब हम metal carbonate और मेटल हाइड्रोकार्बोनेट के अंदर सल्फ्यूरिक acid यानी कि acid यहाँ पे पुट डाउन करते हैं तो हमें यहाँ पे रिएक्शन मिलेगा, रिएक्शन मिलेगा, पर क्या रिएक्शन होगा तो कि जैसे हमने मेटल के साथ रिएक्शन किया था acid और बेस का, तो वहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन गैस जो है वो रिलीव हुआ था, राइट। तो सेम थिंग यहाँ पे भी कोई गैस रिलीव होता है, हाँ होता है, पर वो होता है कि नहीं होता है वो चेक करने के लिए क्या करेंगे तो यहाँ ये जो हमारा टेस्ट ट्यूब है उसको यहाँ पे वहाँ से डिलीवरी ट्यूब के थ्रू यहाँ पे एक दूसरा टेस्ट ट्यूब के अंदर कनेक्शन कर देंगे। तो एक दूसरा टेस्ट ट्यूब यहाँ पे एक्स्ट्रा टेस्ट ट्यूब लेंगे, बी वाला टेस्ट ट्यूब नहीं बोल रहा, दूसरा बोल रहा हूँ, यानी कि एक्स्ट्रा टेस्ट ट्यूब, जिसके अंदर हम क्या रखेंगे, लाइम वाटर यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड रखते हैं। तो यहाँ पे ये जो हमने डिलीवरी ट्यूब के थ्रू यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे क्या होगा, रिलीव होगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या कर रहे हैं तो कि डिलीवरी ट्यूब के थ्रू दूसरी एक टेस्ट ट्यूब के अंदर ले जा रहे हैं जहाँ पे ऑलरेडी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन वहाँ पे रखा हुआ है, राइट। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन है वहाँ पे थोड़े बबल दिख रहा होगा आपको, यानी कि यस यहाँ पे जो भी metal carbonate था उसका हाइड्रोक्लोरिक acid के साथ यहाँ पे हम रिएक्शन देख पा रहे हैं। और ये जो रिएक्शन होता है तो फिर हमें क्या मिलता है तो कि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से रिलीव होता है। पर ये जो रिएक्शन यहाँ पे हो रहा है वो क्या हो रहा है उसको हम यहाँ पे केमिकल इक्वेशन के थ्रू देखते हैं, राइट। हाँ, यहाँ पे जो टेस्ट ट्यूब ए के साथ किया है वही सेम थिंग अगर हम टेस्ट ट्यूब बी यानी कि मेटल हाइड्रोकार्बोनेट के साथ भी करेंगे तो सेम थिंग यहाँ पे हमें मिलने वाला है। चेक करते हैं, दोनों का केमिकल इक्वेशन बनाते हैं और उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे चेक करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड तो यहाँ रिलीव हो ही रहा है, उसके साथ क्या रिलीव होगा। चलो यहाँ पे देखते हैं। टेस्ट ट्यूब ए के अंदर क्या केमिकल रिएक्शन होगा वो देखते हैं। तो टेस्ट ट्यूब ए जो है उसके अंदर हमने क्या रखा था, metal carbonate, कौन सा था, सोडियम carbonate Na2CO3, साथ ही साथ हमारा सल्फ्यूरिक acid का वहां पे क्या था, सॉल्यूशन था 5 एम एल, राइट, यानी कि HCl लिख लेते। अभी यहाँ पे देखो तो यहाँ पे Na2CO3 और ये HCl है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, तो ये जो Na2 है ना, Na2 और ये क्लोरीन दोनों मिक्स हो जाएंगे, यानी कि टू NaCl यहाँ पे बन जाएगा। और फिर यहाँ पे आप देखो तो ये जो हाइड्रोजन बच गया, HCl का हाइड्रोजन बच गया ना, वो हाइड्रोजन CO3 है, CO3 में से यहाँ पे एक ऑक्सीजन को ले लेते, यानी कि हाइ-, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन मिक्सअप हो गए, क्या बनेंगे, H2O बनेंगे। यहाँ पे मतलब दो हाइड्रोजन ऐसा बोला, हाँ दो हाइड्रोजन, क्यों दो हाइड्रोजन बोला, क्योंकि यहाँ पे ये जो HCl है उसके दो मॉलिक्यूल यहाँ पे ले लेते हैं, राइट, यानी कि टू HCl कर देते, तभी जाके यहाँ पे दो Na और दो Cl mix होके टू NaCl बना, दो हाइड्रोजन और ये एक ऑक्सीजन यहाँ से मिक्सअप हो गए, पानी बना, और बचा क्या, तो कि CO2, उसको भी लिख देते। यानी कि हमने यहाँ पे जब भी metal carbonate का रिएक्शन किया acid के साथ तो हमें क्या मिलता है, एक सॉल्ट मिलेगा, एक तो वाटर यहाँ पे रिलीव होगा और साथ ही साथ क्या मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे इवोपरेट होगा। यानी कि यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि metal carbonate और acid का रिएक्शन क्या होगा। अभी टेस्ट ट्यूब बी के अंदर क्या था, तो कि मेटल हाइड्रोकार्बोनेट था, यानी कि NaHCO3 and sulphuric acid यानी कि HCl था। तो वहां पे क्या रिएक्शन हुआ वो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखो तो ये जो NaHCO3 है, अगेन Na और Cl, Na और Cl mix up हो जाएंगे, NaCl salt बना देंगे। अभी यहाँ पे देखो तो बचा क्या, H, HCO3 बचा। तो ये एक HCl, HCl वाला एक H, ये NaHCO3 वाला एक H, दो H mix हो गए और यहाँ से एक ऑक्सीजन ले लेते, यानी कि H2O बन गए। और बचा क्या, CO3 था, एक ऑक्सीजन चला गया, CO2 बचा, यानी कि CO2 carbon dioxide बन गया। अब भी यहाँ पे देखो तो अगेन सेम थिंग हुआ कि metal hydrocarbonate plus acid gives salt plus water plus carbon dioxide. यानी कि यहाँ पे इन जनरल फॉर्म में यहाँ पे हमें कोई भी फॉर्मूला लिखना हो तो कुछ इसी तरह से डायरेक्टली लिख पाएंगे ना कि metal hydrocarbonate plus acid gives Salt, water and carbon dioxide. Same thing ऊपर वाला टेस्ट ट्यूब ए के लिए लिखना हो जनरल फॉर्म में तो क्या लिखेंगे? Metal carbonate plus H C L, H C L यानी कि एसिड, यानी कि metal carbonate plus acid, it gives salt plus water plus carbon dioxide, right. तो यहाँ पे हमने देख लिया कि metal carbonate या फिर मेटल हाइड्रोकार्बोनेट का एसिड के साथ जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे क्या केमिकल इक्वेशन बनेगा, यहाँ पे क्या रिएक्शन होता है वो देख लिया हमने। Thank you.